हेलो फैंस वेल्कम टो एंपावरिंग इंडिया डिफेंस एकडेमी फैंस डेली जैसे हम इंडिना आर्मी एससे जीडी और आपका स्टेट पॉलिस एक्जाम के लिए पढ़ा ही करते हैं तो आज भी करेंगे दुस्तों ओके तो डेली 8 वजे हम साम को इसका लाइब टेस्ट क कि देखते हैं कुण-कुण ओनलाइन पर आये कि फर्स्ट आगे ओनलाइन पर ओके एक बंदा आ गया सेलो थैंक्यू जितन कुमर थैंक्यू ओनलाइन पर आने के लिए ओके आज दोस्तों हम कल थोड़ा काम था इसलिए हम 35 मिने क्लास किये थे 35 मिने क्लास किये थे इसलिए हमने आज क्लास करेंगा और साइंस का क्लास करेंगे दोस्तों और डेली हम जाब ट्रोइज पढ़ाएंगे ओके संतस कमाल पुष्टी गुड़ इविनिंग थैंक्यू लट्टूर वदहन थैंक्यू ओलाइन आने के लिए थैंक्यू दोस्तों चंदन महापात्र जैहिन जैहिन भाई देविय महंदा प्रमाद कुमार यादव गुड़ इम्निंग टिकेश्टी गुड़ के सर महांता थैंक्यू तीके सर महांता थैंक्यू तो फर्स्ट कुस्षिन का अंसर दीजिये दुस्तों टाइम हो गया शुरू दब्रांच अब साइंस इन इस लिविंग विंग आप स्टॉड़ीड इस गर्ड़ ओके अरुन कथार थैंक्यू दोस्तों यह बायलोजी कर रहे हैं ओके सफिर आहमल खान थैंक्यू अमें थैंक्यू प्लट्टू प्रदान थैंक्यू इस ब्रांच अब साइंस इन हुइस लिविंग विंग आर्श टॉड़ीड दोस्तों जो लिविंग मतलब पेड़ पोधा या इन्सान और जो जीव जगत के बारे में नीचे तो लिखा है जीव जगत के बारे में जो पढ़ाई करते हैं उसों क्या बोलते हैं केमेस्ट्री dizay-b 없다 नी जुल ओजी बायोजी इस छंतुश को माई रॉंग अंसर सभा गर्रस रहे बायो लोजी ऑके बायो लुजी प्लस्ट्री साइंस ना पता हूगा इस range of energy by ढुराइर बाइलोजी करते में बाइलोजी प्राणी और उद्विद और प्राणी सरह उसका लिखा है इस और दो नूमर बताओ दोस्तो तो स्टोडी औफ डिफ्रेंट आस्पेक्ट अफ प्लांट इस काल्ड दोस्तो जो प्लांट यानने पेड़ पोधा ओके प्लांट यानने ट्री कि बारे में दोष्री अजय होता है दोफ उसको क्या वोलत है जिसने राइट आंसर हैं रहुत लुटिमें प्रमोर रही अंसर का है चंधन अ महाप्रत्र टूर अफू ड्यूटी का अभी आया ने यार दोस्तों इसके अभी पढ़ाई करो उसके बारे में में लाको लाश्में डिस्सेंगों कड़ेगे ऑके प्लास करो आप चंदन प्रधार नेकलास करो उसके बाद मैं आपको टूर अब ड्यू टी शंजाओंगा । टेंसन मतलो अभी पहले पढ़ाई करो यार अभी पढ़ाई के टायम में धे पूछो गया टो या वाखी स्टुडेंट सब डिस्टिट्टर और लें आ वाका ईघ cherry चंदन प्रधान में बताऊंगा ना बाद में अभी पढ़ाई करो पहले अस्पेक्ट ऑफ आनिमल आनिमल प्रेंज मतलब प्राणी के प्राणी जगत के बारे में जो पढ़ाई होता है इसको क्या बोलते हैं दोस्तों बटन या जुलू जी ओके जुलू जी इस दो राइड एंसर थैंक यू कंसुमान ओके थैंक यू अनलाइन आने के लिए तो अभी करो दोस्तों यह जो चार नम्र क्या होगा दोस्तों टॉर्म बाइलोजी वाज फास्ट कोईंड वाए दोस्तों बाइलोजी जो सब मतलब उद्विदा विग्यान और प्राणी विग्यान बनस्पति विग्यान और प्राणी विग्यान के बारे में जो पढ़ाई यह इसको बाइलोजी बोलते हैं सेंगे बटनिंपloze मतलब क्या हैै बायो मतलब क्या है बोटनी हाँ कि प्लस झ। जूलो जी प्रक्री क्यों क fluent ब्लोघ हुआ나 प्लसों जुलोजी है से दॉन बोल प्लडन हुं जूक जो बायरो जी का नाम किस ने लाममअार्ग भिज राइड अंसर है और ट्रेविन ट्रेविनुस भिज राइड अंसराथ है ऊक दोनु जब्लों आंसर तो भोथ रईड राइड अंसर यूड दोनु भोथ एड आंसर पांचनवर दोस्तों who is the father of botani father of botani दोस्तों कोन है बताइए जल्दी जो फादर अफ बोटान दोस्तों कोन है लट्टु प्रधान लामार्ग और सुरी फादर अफ बोटने होता है लामार्ग साहिए और ये थे खाव फाण से आर आएए पांस नम्डर बताओ दोस्तों पांस नमबर पांस नम्बर बी है जो जो ध्यिड वगयान और बनसपती वगयान और फादर कोन है दोस्तों Léo ओप कि युव्यार्ष गोवश्टस पारिते ओंस नंदी कर अब कर दो नहीं कि पड़े गाने में जाने अच्छ अ कर दो अच्छ आफ इस दो कि अब नमब से नमब ओके पांस नम्बर पांस छे नम्बर होगा दोस्तो आरिस्टोटल ओके आरिस्टोटल होगा ओके फादारफ जुलोजी दोस्तो आरिस्टोटल होगा किसे याद रखेंगे सोठक ट्रीग एक मिल्डर जुलो जी दोस्तो है प्राणी भीड्यान लैकिस्टोटल लोगा और जाको वासमा अपरेशन odcवर एक लहां करते आरिस्टोटे लिफो और मतलब काटने वाला चीज ऊके तो डॉक्टर इसमें यूज करते हैं आरी तो आरी से आप याद रख सकते हो आरी आरी से क्या होगा जुलू जी ओके तो जुलू जी आप याद रखना दोस्तों यह होगा आरी शटल ओके नेक्स्ट बताओ दोस्तों अजय को ऑफ इंटर्नल स्ट्रक्चर अफ और गानीजिम इंसान शरीर की इंसान हो या कोई भी जानुर हो या पेड़ पोधेव इंसान का होगा इंसान की शरीर या कोई प्राणी का शरीर के बारे में अंधर नहीं पढ़ाई हो क्या बोलते हैं लगा सब्सक्राइब इंटर्नल स्ट्रक्चर अफ और गानीजिम इस अब ने रॉंग आंसर दिया छे नंबर दोस्तों यह वाँगा आणाटोमी ओके आनाटोमी होगा जो हमारे बोड़ी के बारे में जो पढ़ाई करते हैं मेडिकल साइंस में पढ़ाई करते हैं उसको क् याद रखना है यह चीज़ साथ नमर दूस्तों बताव श्टोडी ओफ ग्रास इज कर्ड़ इंद्रजित किसान लुद प्रबाई प्रश जसजड़ी आटोच नमर ज्सेदी यह नहाँ सकता हैं जाटोचोछ बड़ाई हुआ है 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 हुआ है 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 जो कि अधर नंबर एक बिर्टा यह होगा दोस्तो अरिस्टोर्टल सरी एग्रस्टोलोजी होगा यह ओके इसका रायद अजरा दोस्तो अरिस्टोलोजी है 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 ओके है एक अरिस्टो बिर्टा अधर शे डिया और है तो इस तो तो डिया फो ग्रास वोगा ग्रास ग्रास से नाम याद आएगा यह देखो यह ग्रा लिखा है ग्रा तो ग्रास से ग्रास ग्राइज याद रखना ग्रास की पढ़ाई याद ग्रास की पढ़ाई को आग्रिस्ट्रोलोजी को बोलते हैं ओके आठ नमर बताओ स्टॉड़ी आफ़ जॉयन्ट स्टॉड़ी आफ़ जॉयन्ट बोलो दॉस्तू अंसर हड़ी की अर्थोलोजी ए इस दो राइट अंसर ए इस दो राइट अंसर ओके अर्थोलोजी ओके इंद्राजी दि गुलिभूदी इम्यंग तो आठ नमर पर होगा अर्थोलोजी कैसे अर्थोलोजी आप याद जेखने आडवाडाइज देता है टिवी में बोलता है डॉक्टर अर्ञ तो ना डॉक्त रटड़ अर्थू का मतलब है तो उसी याद हुआ से याद रखना तेह बोलता है और अपना पगड़ता है एक मतलब अपना नी जो न 不行 होता है उसको पकड़ता है और उसका घुटना पेन होके बोलता है और आप यह दबाई डॉक्टर और्थो दबाई खाओ यूज करो यह ठीक हो जाएगा ओके हां लेका जोएंट तो याद रखना वह आड़ वाड़ाईज याद रखना आपका टीवी वाला डॉक्टर और्थ आपना घुटना पकड़ों के बोलता है तो घुटना मतलब क्या है जोएंट यानि जोएंट का पढ़ाई को क्यों और्थो अर्थो जी तो एक शॉट्कसी याद रखो दूस्तों सारे सब्सब्द में न जितने वाड़ है उसमें एक एक त्रीक चुपा हुआ है और ट्रीक देश्टोडी आफ ओरीजिन डेवलोप्मेंट और रिलेशनशिप बेट्विन दो कुल्चर पार्ट और रेजिन हुमान दोस्तो क्या वा दोस्तो दोस्तो यह आंथ्रोपोलोजी होगा ओके अंथ्रोपोलोजी स्टोडी ओफ ओरीजिन डेवलोप्मेंट दोस्तो यह है जो जैसे नियंडर थेल मानव आपने पढ़ा होगा जो पूराना मानव थे हमारे जंगल में रहते थे इंसान का जो पूरपोजो गोलते हैं तो उनके बारे में पढ़ाई करना रिसर्च करना उनका केसे केसे तरक्की हुआ चेंजमेंट हुआ उनके बारे में पढ़ाई करना यह लिखाई देखो घुमना प्रेजन आंड पास्टे इंसें का पुराने उठकल्चर के वारे में पढ़ाई कर alors के वेस puòलते आंथ्रोपो लोजी क्या वोलते दश्तो आंथ्रोपो लोजी एक रोट्योत नहीं होगा आन्थ्रोपो लोजी तकी ओ में ग्योंड में देगा ओ कि आंथ्रोपोलोजी वी यह अंथ्रोपोलोजी दोस्तोडी अफ्लावर और फ्लावरिंग फ्लावरिंग प्लाइट 처 पहुलो लोजी फूलो लोजी रोंग अंसर दस्तो ए होगा अंथो लोजी अपने साइंस में कोई पढ़ाऊगा साइंस का स्टुडेंट यह दोस्तों फूल है इसके पराग निकलता है जिसमें इसे अपने देखाऊगा आप लाल फूल होगा ओकर मंदर फूल जिसको बोलते हैं लाल फूल होगा उसमें अंथर होगा मतलब जो इसका फल बनाने के कि जो मधुमक्य बेढ़ता है और जो इसका अंथर में मेल उसका जो शुक्रान हुए उसको लाता है फिमल में फिमल का जो उसका गरभास में फूल है जो उसमें डालता है उसका फल बनता है उसमें तो अंथर बोलते हैं उसको कोई भी फूल में ऐसे आप देखा होगा इसमें बिंदी बिंदी यस ऐसे लगा होगा इसको अंधर बोलते हैं तो फूल का अंधर है भूल में अंधर लगा हुआ है अंधर से क्या आएगा यसΐ अंधर यहां दोस्तो डोस्तो स्टोडी आफ में यही फ्रडक्टिव और्गान मिल रिफ्रोड़क्टिव और्गार्ण मतलब क्या है دोस्तो सि ए STEPHAN K चाहिए तो आपको पता हुआ मेल का क्या होता है दोस्तों टेस्टीस होता है इसको बोलते हैं हिंदी में अंडर कोस बोलते हैं तो अंडर कोस से दोस्तों आएगा क्या आंडरोलोजी तो मेल रीप्रोड़क्टिव जैसे नाम आ जाएगा वह आप याद रखना उसको मेल का क्या होता है दोस्तों अंड़कोस होता है रिप्रोड़क्टिव और्गान तो अंड़कोस से दोस्तो आन्डरलोजी हो जाएगा ओके सट ट्रिक याद रखना टेस्टलोजी नहीं आन्डरलोजी कोई बाद नहीं आर स््टुडेंट हो कोई दिख्रोड़ी ओका र स्ट्ट्रेंट तो आये सप्सेर बनते तो आर स्ट्ट्रेंट अच्शा होता है तो के टेंशन मतलोड़ू यह बताओ दोस्तों प्रोड़क्शन और डिजाइनिंग आफ स्पेयर पाट फर ओभरकमिंग वहरियस डिफेक्ट इन म्यान दाटीज आर्टिफिशल लीम्स आईगरन लॉंग स्पेस्ट में कर इसको जो इंसान का पेर कट गया है उसके लिए डूप्लिकेट पेर बनाना प्लास्टिक का यह सब जो इंजिन है तो उसको कि देखें हैं कि बायो मेडिकल इंजिनेरिंग भी होगा ओके बायो टेक्नलोजी दोस्तों नहीं है बायो टेक्नलोजी मतलब दोस्तों जो जिनेटिक के बारे में रिसर्च करते हैं जीन के बारे में रिसर्च करते हैं दोस्तों जीन के बारे में बायो टेक्नलोजी दोके जीन के बारे में रिसर्च करते हैं जीन बायो मेडिकल इंजिनेरिंग दोस्तों क्या होता है यह डूप्लिकेट पेर बनाना ओके और डूप्लिकेट लॉ बैक्टेरिया इसको बैक्टेरिया बहुत दीजिए दोस्तो बैक्टेरिया जो होता है ना जिवानों जिवानों का पढ़ाई के बारे में दोस्तो क्या बोल दे उसको बताओ दोस्तो थोड़ा ओके बैक्टेरियो लोजी बहुत दीजिए यार बैक्टेरिया से बैक्टेरियो लोजी होता है ओके दोस्तो लाइक कर दो और चैनल में नए है प्लीज ये चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तो हमको सप्पर्ट करने के लिए और जो दोस्तो मैं बतारा था आपको हमारा म्याद क्या चैनल बनाये हैं म्याद के लिए एमपावरिंडिया बाई एजुगेशन उसमें अच्छा भी डेवलोपमेंट हो रहा है और उसमें ओनलाइन दोस्तों म्याथ करेंगे ओके एमपावरिंडिया बाई एजुगेशन में म्याथ करेंगे दोस्तों तो प्लीज चैनल को सपोर्ड करने के लिए आप लोग थोड़ा सा हेल्प करो दोस्तों आपका जितना भी दोस्त है उनका मूबाईल से थोड़ा सब्सक्राइब कर दो चैनल को तो चैनल को अगर हो जाएगा तो हम अल्लाइन पढ़ा पाएंगे और मैं ग्यारेंटी देता हूँ 100% आपको जब दिला के रहेंगे फ्री आप कोई पेसा नहीं लगेगा दोस्तों तो प्लीज दोस्तों एमपावरिंडिया वाइवगेशन जो चंदन सार पढ़ाते हैं उसको सब्सक् रॉप पढ़ा होथा है है ओके वो क्या बोलते हैं तो सोलोजी या साइचोलोजी ओके छेल से आजएगा सी साइट्रोजी ओके से छेल से साइट्रोजी आ जाएगा ओके 12 नमरा दोस्तो बताव हो तू Genetical Identical Individual Living Wind Is Called दोस्तो जीसे पुरा duplicate बनाते हैं ना तो duplicate बनाते हैं दोस्तो सक्तिवान में देखावागा duplicate सक्तिवान बना था एक आच्छा हीरो था और एक popular विलियन था विएन शक्तिवाण था और और ओर्जिनल सोकन था अबने शक्तिवाण देखा होगा तो कया बोलते हैं उसको क help लोग के अलाग से democrसे दिखाई देंगे अलग-अलग दोनों क्यारेक्टर लेकने अलग होगा दिखाई एक देते हैं थैंक्यू दोस्तो बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तो आपसे ख्लास करके ये बताओ दोस्तो Study of Heart Study of Heart दोस्तो क्या होता है आपका नेटर जिसका प्रोब्लेम है दोस्तो प्रोब्लेम अपका इंडियूजल होगा हमारा नेटर दोब चलो लाए जिसका नेटर प्रोब्लेम है थोड़ा अच्छे देगा पर आजाओ जहां पर नेटर आ रहा है या सीम चेंज गरत हो दोस्तो Study of Heart क्या होगा दोस्तो Heartology या काडियोलोजी क्या होगा 16 नमबर दोस्तो 16 नमबर होगा काडियोलोजी जिसने काडियोलोजी लिखा है उसका राइडान चरे काडियोलोजी होगा दोस्तो केसे याद रखेंगे study of heart is cardiology दोस्तो हाट का जिसको विमारी होता है न उसका मतलब हाट क्या है काटता है यानि दर्द होता है बोलता है जिसका हाट पेन होता है बोलता है मेरा छाती दर्द होता है छाती पेन होता है कि छाती काटता है काटने से क्या हो जाएगा काडियोलोजी ओके हाट का जो पढ़ाई होता है दूसरों क्यों बोलते हैं काडियोलोजी ओके ओके स्टड़ी ओपुलेशन जो लोगों के बारे जो जनसंख्या के बारे में जो पढ़ाई होता है दोस्तों जनसंख्या की बड़त्री हो गया काम हो गया तो इसको जो पढ़ाई को क्या बोलते है दोस्तों कि इसे जैसे पॉपूलेशन बढ़ता है ना पॉपूलेशन को जैसे पॉपूलेशन बढ़ता है यह कोई पॉपूलेशन इंडिया में हम बोलते हैं क्या बोलते हैं डेमोक्राशी कांट्री डेमोक्राशी डेमोक्राशी से क्या आ जाएगा दोस्तो डेमोक्राशी से डेमोक्राशी म तो दो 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 कि आजा एगा, लुटा, लुट एगा? लुट लुट, लुट कि अब बताओ दोस्तों इसका ओके तो स्टॉडिया पॉपुलेशन क्या होगा डेमोग्राफिय थैंक यू तो दोस्तों अठरा नमर क्या होगा अठरा नमर रियंडम मूवमेंट अप मॉल्लीकुल और आयन और ग्यासेश फ्रम वान रिजियन टू हायर कंसेंटरेशन टू लोयर कंसेंटरेशन दोस्तों इधर मॉलीकुल है कोई अनु परमानु हुआ वह एक जगा से दूसरे जगा पे हमेंसा ट्रांसपर करते हैं यदि इधर पर कंस जगा पे उजने के कोशिश करें उसको क्या वोलत के दोस्तों अप्र या डिप्यूजं यह के मेश्ट्रह उसीने त्यांक्योघила लोर सनी है डिप्यूजं हुआ क्या बोलें दोस्तो अठ्रा नंबर होगा दोस्तो डिफ्यूजन कैसे याद रखेंगे दोस्तो डिफ्यूजन पताना चाहता हूं दोस्तो डिफ्यूजन डिफ्यूजन मतलब आप याद रखना जो गुंडे हैं एक याद रखना दोस्तो पिक्चर में क्या करते हैं गुंडे डिस्यूम डिस्यूम लडाई करते हैं तो आपस में लडाई करते हैं तो डिस्यूम डिस्यूम आपको याद आजाएगा मॉलिगूल यानि अनू आपस में जो टकराते हैं उनके बीच में डिस्यूम डिस्यूम फाइड होता है तो डिस्यूम डिस्यूम से याद आ जाएगा क्या हो जाएगा डिस्यूम से क्या हो जाएगा डिसे डिस्यूजन तो जब अनु पर वानु आपर से टक्राते हैं उसको बोलते हैं क्या तो रियांडम मूवमेंट मतलब आपस में टक्राना मतलब इधर उदर जाके आपस में ट लग रहाते हैं कि अ कि अ हुआ है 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 थेंक्यू नौर नम्र बता दोस्तों सरी उन्नीस नंबर नेशनल रोग चंबड़ी यार स्कीन के बारे में पढ़ाहिको क्या बोलते हैं दोस्तों ऑके डर्मारोजी आपने याद रखा कैसे याद रखेंगे दोस्तों स्कीन की पढ़ाहिको निघर्ण करत कर दोस्तव संतोस कुमार प्रूष्टी क्लियर दिखाई ने दे रहाए चलो ठीक है मैं थोड़ा जूम कर देता हूं के अभी क्लियर दिखाई दिया संतोस कुमार प्रूष्टी 19 नंबर लिखाए है स्कीन की पढ़ाई को या चमड़ी का जो हमारा स्कीन होता है चर्म चर्म की पढ़ाई को दोस्तों डर्मी टोलोजी याद रखेंगे कैसे याद रखेंगे देखो दोस्तों आप एक स्टोरी देखा होगा एक आड़वाटाईज आता है टिवी में जो घृमोरी या का एडबाड़ा जाता है तो उसमें घृमी कूल पाउडर यूज करता है क्या किवस्ट करता है ट्रक्रता है कि ड्राम ड्रमी कूल कहा यूज करता है अपना यूर्ड Hari सकीन पर अपना चर्म में डालता ह है ड्री कूल घृम ट्रल के लिए एंटी इंफेक्शन और इंफेक्शन आँऊ इंफेक्शन से बचाने के लिए एंँट इंफेक्शन तो डर मीकूल से हो जाएं ने दोस्तो varying कि इसकी नि याद स्कीन जैसे आएगा ड्यो किली पर और लोकना डर में मतलब डर्मी कूल पाउडर डालता है स्कीन में तो डर्मी डर्मी कूल आजाएगा डर्मी डर्मी डूलो जो के और में अधन का डर्मी करता है स्कीनाओ झाओ लो जो में जाँ cinema Сाएंध मतल नाका दूल मैं पतल तर में लो जहाओा र्मी लुड्वीखा उल साइब है। और में उल्हाओा यखत को वडे आ कि ओके विशन दिखा रहा हूं कि विशनवर कुछी नहीं है दोस्तों ग्रोथ रिंग अप ट्री टू नो इस एज पी अफ इंटर रिलेशन्शिप बिटून लिविंग अड़ इन्वारमेंट जो जीव जगत के बारे में पढ़ाई को क्या बोलते हैं इन्वारमेंटल साइं या एकोलोजी ओहो नहीं अभी नेट आगया ओके आज एक टेंशन मतलो आगया नेट श्टोड़ी अफ इन्वारमेंटल साइं बिटून लिविंग अड़ इन्वारमेंट पढ़ाई को क्या बोलते हैं इन्वारमेंटल साइंस अच्छा संतोष कुमार दोस्तों 20 नमबर का अंसर होगा डेंडरो चोन लोजी ओके डेंडरो चोनलोजी होगा अंसर डेंडरो चोनलोजी होगा अंसर जो पेड़ पाउधे के गौच्छ पत्र रव बयसम आपिवा पाई जो ट्री के बाद जो साइन से यूज गरा जाए ताको कहंती डेंडरो चोनलोजी ओके 21 नमर दोस्तो स्टोडी अफ इंटर रिलेशन्टिप बीटून लिविंग और इंवर्मेंट जीव जगत के बारे में हम उके इंसान प्राणी पुत्ता बिली जितने भी है और पेड़ पोध है और हमारा इंवर्मेंट समूंदर हुआ बाईवंदर हुआ यह सब इसके बार कि अधार दोस्तों इसको एकोलोजी बोलते हैं ओके इको सिस्टम आपने गई सुना होगा इको सिंहों के टीके सरुमांद रिपोलेशन इको सिस्टम बोलते हैं किस grammबर होगा इको सिस्टम देखो दोस्तों आप यह से याद रखना जो environment अना environment तो जो होता है इनवारमेंट जो प्राणी जगत जो होता है तो उसका जो पढ़ाई इन्वारमेंट यानि आप जंगल में जाओ वह भी environment हो गया आप जोर से चिला ना आपका आवासदेखना पहाड़ी से इकको होगा जो जंगल में जाएंगे आप पाहडी में जाएंगे आपका आवाज क्या होगा दोस्तो इको होगा क्या होगा इको तो जो जंगल पाहडी में आते हैं तो इको से हो जाएगा इकोलोजी तो लिविंग यानि जीव जगत पाहड परवत जितने भी उनका वीच में जो वेसे यह दोनों के बीच में जो संपर्गे उसको बोलते हैं एकोलोजी ओके सीधा यह बहुत इंपोर्टन कोशीन है दो सारे इंपोर्टन कोशीन ही कर रहा हूं में ओके उसके नमर 22 नमर दोस्तों बताओ स्टोड़ी ओरीजिन अफ लाइफ वेरियेशन और फॉर्मेशन अफ न्यू स्पेशिस 22 नमर बताओ इभोलिशन इस दराइड आंशर इभोलिशन ओके सारे इंपोर्टन कोशीन में चून के किया हूं इभोलोशन होगा ओके दोस्तों इसको कैसे याद रखेंगे दोस्तों यह कुश्चिन में दिया है स्टोड़ी ओफ क्या दिया है स्टोड़ी ओरीजिन अफ लाइफ हमारा जो हमारा खुद का लाइफ इंसन कहां से स्रुष्टी हुआ बोलते हैं पहले लाइफ पानी से स्रुष्टी हुआ तो उसके बारे में जो पढ़ाई होता है उसको बोलते हैं दोस्तों इभोलिशन हमारा जान कहां से स्रुष्टी हुआ औरिजिन आफ लाइफ कहां से सुष्टिया दोस्तो उसको बोलते हैं इवोलिशन पहले पानी से जेली वाला एक फीस ता उससे सारे जीव क्रियेट हुआ धिरे इंसान हुआ सब कुछ सब जानुर पेड़ पोदे सब बनने तो उसका जो पढ़ाई होता है इसको बोलते हैं दोस्तो इवोलिशन के ट्में face के अश्टियोफ हुआ डियोलिशन ओफ एख फार्यर्मेशन ओफ एंब्रियोध क्लापमेंट और कर्या बोलते हैं दोस्तों О्थ एवोख एंब्रियोफ टॉस्तो वेंब्रियोफ मतलब क्या होता है दोस्तो मा की पेट में इंसान हो, या कोई जानुहर हो, कोई भी हो, मा की पेट में जो उसका भ्रून o रहता है उसका गरभाँ सवय में, उसको बोलते हैं दोस्तों, अEMBRY on तो Fertilization, तो उनका मा के स्रीर में गरभधर्ण करता है व्त शा, तो उसको बोलते हैं Fertilization, okay तो उसको कौन से क्या बलते हैं दोस्तों तेस नंबर फटलिशन नहीं होगा दोस्तों उसको बलते हैं एंब्रियो लोजी ओके एंब्रियो से देखो एंब्रियो सब्द है ना इधर आगो मैं दिखाया ना यह देखो दोस्तों इधर लिखा गया सोरी आग से जो क्या लिखा दोस्तों यहां पर लिखा है एंब्रियों उके एंब्रियों से आय जाए एंब्रियों लोजी ओके एंब्रीयों माने जो भूना ओके भूना के बारे में पढ़ाई को गोलते हैं एंब्रीयों लोजी यह बहुत एजी है जो उनको मिल जाते हैं आराम से मिल जाएगा आपको कि चौब इस नम्बर दुस्तो कि कि चौब इस नम्बर इस टॉड़ी ओफ इनसेक्ट या जो इस इनसेक्ट या कीड़ा मकोडा ओके कीड़ा मकोडा के बारे में जो पढ़ाई होए है दोस्तो उसको क्या बोलते हैं कि एन्टो मुलोजी बोलते हैं इसका राइड़ां तो इनसेक्ट के बारे में पढ़ाई को कीड़ा मकोडा के बारे में पढ़ाई को बोलते हैं एन्टो लोजी ओके कैसे याद रखेंगे एंटो इन्टो से आपको इससे सुनाए दिया रहा है आंट आंट मतलों दोस्तों क्या होता है जो है या पिमपूरी तो यह भी एक खीड़ां मखडा होता है तो इंसेक्ट से आपको याद आज़ेगा आंट आंट से याद रखना दोस्तों एंटो मोडूजी ऊके इंसेक्टिसाइब करना नारो आंसर रहा रहा को बेक्टा के पटाइका वोलते हैं ए एंतो मोडूजी से याद रखेंगे दोस्तो लिए टो की एक आंट है इंसेक्टिसाहील मतलब कीडा मोड़ा कीडा साइज आएगा पीमपूदी पीमपूदी एक कीड़ा हे तो आंट से आई जाएगा दोस्तो anh तो यह यह लोगा पोई भी ट्रीग आप यह आप यह प्रोब्लेम नहीं अपना आपका खुद्गा ट्रीक भी यूज़ कर सकतो यदि कोई रिखाए तो मेरे को बताओ मैं भी बच्चे को पढ़ाओंगा ओके थेंक्यू यह बताओ उटिवेशन आफ के दूस्तों रखे जो फ्लावार याने फूल का जो पूदाल अगाने का क्या बोलते हैं फूल कर के पूदे लगाने को क्या बोलते हैं दोस्तों फ्लोरी कलूचर रोड़ी कल जैसा सुर्य की कोई कोई फूल लगा है ऌके तेल के लिए तो उसको रहते हैं फ्लोरी कल्च्टब और बहुत बंदें बहुत लोग है जो कि हमरा जो इंदा फूल है और रोज है रजिनीगंदा यह सब फूल किलति करते हैं उसको बलते है फ्लोरी कल्चब पत्चिस नमरों बताओ दोस्तों ओके अंसर दे दिया study of variation of transmission of heredity character from parents to their young generation young ones दोस्तों हमारे माबाप हमारा दादा दी से हमारा जो गून आया है हमारे अंदर उसको क्या बोलते हैं heredity बोलते हैं या genetics बोलते हैं इस जीन मतलब इसका इसका अर्थ समझने कोशिच करें दोस्तों इसमें हिंदी में लिखा हूं माबाप से माबाप से उनके बच्चों के अंदर जो गून वरतन होता है जो गून आता है हमारे माबाप से जो आता है दोस्तों क्या बोलते हैं जेनेटिक्स क्या बोलते हैं जीन माबाप का जीन से हमारा चेहरा भी ऐसे होता है माबाप का जैसे गून क्यारेक्टर होता है जेनेटिक्स बोलते हैं जेनेटिक्स एक तो क्येसे याद रखें दोस्तों इसको क्या होता है कंफ्यूज करने के लिए हेरेटिक्स क्या होता है है बन्सगत चरित्र जो माबाप से हमारे अंदर आता है हमारा दादा जी से हमारे अंदर आता है हमारा पर दादा से जो हमारे अंदर आता है दोस्तों उसको बोलते हैं जेनेटिक्स ओके थैंक्यू याद अबो एक मिनिटे दोस्तों एक कुर्सिन कहां थोड़ा एक सेक्न दोस्तों यह बता दोस्तों सब्विस नंबर स्टॉडी आफ फिमेल रीफ्रोड़क्टिव और गान जो रीफ्रोड़क्टिव और गान होता है दोस्तों महिला का उनका उनके बारे में जो पढ़ाई हो तो क्या बोलते उसको स्टॉडी आफ फिमेल रीफ्रोड़क्टिव और गान प्रोजिस्टी रन इस्ट्रोजेन प्रोजिस्टी रन गाई में भी ऑन दोस्तों सहर में कहीं भी बोलते हैं कोई लेडिउट्ट फ्रेग्नेंड ने ऊर्थे उम्ल है माँ दी प्रेग्नेंट उस द्देयो गाहय निक डक्टर को दिखाओ क्या बोलते दोस्तों अपने शुना होगा जओ गाय नीक डॉक्टर को दिखाओ मतलब जो प्रजनन के बारे में जो उनका प्रजनन सक्ति के बारे में साइन्स टेकिंग क्यार है है मतलब हमारे जो बिज्ञान है हम यह सुष्ट रहेंगे साब सभाई वाला खाएंगे अच्छा ना आएंगे अच्छा रहेंगे तो उसको क्या बोलते हैं हेल्थ के यार या हाइजिन बोलते हैं दुस्तों बताओ मेरा नेट दुस्तों स्पीड है ओके हेल्थ के यार रॉंग अंसर हेल्थ यार इस रॉंग आंसर हाइजिन होगा ऋके हाइजिन होगा मतलो हाइजिन क्या है दोस्तों किसे याद रखेंगे आप डॉक्टर के पांस जाओगे कि यह आदमी है जॉन से ना आपने देखा होगा या अच्छा है हाई जीन मेंधेन करते हुँ आप याद रखना जीन मतलब उनका जीन अच्छा है तो जीन से आजाएगा हमारा हाई जीन मतलब बहुत अच्छा हाई फाई जीन है उनका तो जो अच्छा हेल्थ है मेंटे करता है Taking care of health है Science taking care of health है जो बिग्यान होता है दोस्तो अपना सरीर का देखवाल करना अच्छा रखना उसको बोलते है हाईजिन तो हाईजिन याद आयगा दोस्तो हेजिन किसका आच्छा है दोस्तो सलमन खान का हेल्ध साट साल उमर हो गया एभी भी हिरो का रोल करता है तो हेल्स अच्छा हैं एचीज अच्छा है है दोस्तो स्लम क्हां का हाई जाने हीइन हाइन और माँ चाहे कोई 20 साल उड़ा जैसा दीकता है उसका जीजिद कहा है तो उनका जैनेटिक यह चीज़ आशा है जिन ओके तो ट्रीक बताता हूं दोस्तों वो ट्रीक से आप याद रखेंगे ने तो अपना ट्रीक यूज़गर वे कोई दिक्कत ने इसमें चाहिए आटाइस नमबर तो ट्रीक स्टॉड़ी अफ ब्लोड ब्लॉड के बारे में जो पडाही दूस्तों को क्या होते ब्लॉड साइन्स या हैमेटलोजी 28 नमरब्र बीज इसन्य दिया है राइडेन से दुस्तों है हमतोजी क्यों होगआ हमतोजी दुस्तों क्योंकि रहते हैं गन्मोगलूबिन क्या रौसता है दुस्तों हेमो गणूबिन हेमोगलूबिन से एक दुस्तों Nokia हमोटोलोजी ओके ब्लॉड में रहता है हमोडोल हमोविन हमोविन है जाएगा हमोडोलोजी बड़िया याद रखने है बड़िया सटकर्ट ट्रीक तो आप थारे जीके में इसे ट्रीक बना के पड़ाऊंगा वह टेंसर मतलोग मैं ग्यारिंटी आपको जब पका दिलाऊंगा स्टोडी आफ ट्रीटिंग डिजीज वाइड ड्रॉग हमोगलोबिन नहीं है हेमोटोलोजी ओके स्टोडी आप हुमान ब्यूटी बता 29 नंबर ब्यूटी साइंस या कालोलोजी दोस्तों राइड अंसर है कालोलोजी इसने बताया देखो दोस्तों ब्यूटी में आगया हीमान ब्यूटी मतल nenhuma कोई काला देख लाए थोड़ा व म्सको बोले तो थोडह ब्यूटी पुलर जा तो अच्छा थोड़ा थोड़ा तुरह मेकप कर देग और गोरा हो जाए सोके स्टोड़ा से या काला काला आदमे quantum ब्यूटिपलर जाईगा तो गोरा करें ओके थैंक्यू काल ललो जी थैंक्यू ओके गुगली रानी कहां से आ गई यह रा गुगली रानी चलो ठीक 30 नंबर स्टोडी ओफ ट्रेटिंग डिजिस बाइड ड्रॉग मतलब कोई दबाई से कोई बिमारी को ठीक करने को क्या बोलते हैं ओके ड्रॉग मतलब क्या होता है दोस्तो याद रहना ड्रॉग मतलब ड्रॉग्स नहीं है जो खाके नहीं ऊके थाउंक यू च्टन कुमर धनक यू झाल लिए अतना सुकस्τοत कल मिलेंगे 8 बजहा है तो कल दोस्तों म्याथ और करेंगे कल म्याथ प्लस रिजोनिंग करेंगे और दोस्तों मैं बार बार बता रहा हूं आपको म्याथ अच्छा चाहिए तो म्याथ आपको अच्छे पल्लो चंदन्सार से पल्लो और मैं कोशिश करूँगा आने वाले दिन में म्याथ हो चंदन्सार करेंगे और मैं रिजिनि लाणी बारिक क्लास अच्छा लग रहे थैंक्यू ओके जहिन भाई गुड़नाइट अच्छे से पढ़ाई करो गोई क्लास करने के बाद भी पढ़ाई करो अच्छे से थैंक्यू दोस्तों